अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो सबसे पहले चैनल को सबस्क्राइब कर लिजे और बेड आइकन को प्रेस कर दिजे ताकि कोई भी नूटिफिकेशन आप तक मिले हमेशा मैं कोई ना कोई इंपोर्टेंट टॉपिक पे ही वीडियो लेके आती हूँ तो आज का जो टॉप मैं आपको सिंपल वे में बताती हूं कि कैसे अपनी आईडि को लॉग इन करना है so हमेशा की तरह गूगल पर ही आपको जाना है और Google पर जाके Millenhay March लोगिन जर्श करना है जो फर्सट वाला लिंक आएगा, उसस पर क्लिक करना है जैसे कि पहले करते थे लेकिन अभी क्लिक करने पर इस तरह का इंटरफेश आपके सामने आएगा तो यहाँ पर आपको back to home पर क्लिक कर देना है back to home पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर सारे courses के name with price so होंगे and आपको सिखना यहाँ पर है कि ID को login कैसे करें यह तो हमारा millionaire track का website का वो सारा show हो रहा है जो कि first interface है आपको क्या करना है three line जो है उस पर click करना है right side में इस पर click करते हैं यहाँ पर home, courses, about us, contact us, enroll now and logins हो रहा है login पर click करेंगे, login पर click करते ही आपसे पहले की तरह ही email ID और password पूछा जाएगा लेकिन आपका पुराना password जो है वहाँ पर login नहीं होगा उसको अगर आप डालके करते हो तो नया password लेगा या फिर आपके sponsor द्वारा जो password मिलिए उससे बिलकुल भी login नहीं होगी आपको यहाँ पर करना होगा password को change तो आपको क्या करना है अपनी email ID डालना है जिस email ID से अपनी आप ID create किये हैं, millennia track में sponsor द्वारा करवा हैं तो यहाँ पर मैं अपना email ID डाल देती हूँ password मेरा नहीं लेगा, इसके लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पर login और login के नीचे reset password का option आ रहा है reset password पर click कर देंगे, तो फिर से हम से email ID पूछा जागा, तो वही email ID फिर से हमें click करना है यहाँ और reset password पर click करना है reset password पर जैसी click करेंगे तो यहाँ पर एक message आ रहा है, you have send an email to reset मतलब आपके email पर एक link गया हुआ है, जहां से आप अपनी password को reset कर सकते हैं तो चलिए चलते हैं mail पर और वहाँ पर check करते हैं कि हमें mail receive हुई है या नहीं है तो mail पर जाएंगे तो आप देख सकते हो कि हमें just email receive हुई है, उस पर click करेंगे यहाँ पर email receive हुई है, हमें 2.47 मिनट पर यहाँ पर एक link आई हुए, click here to reset your password इस पर click करेंगे, जैसी इस पर click करते हैं तो हमारे सामने update your password, email id, new password and confirm password मांगा जा रहा है तो same हमें वहीं email डालना है जो जिस email को अभी तक डालते आ रहा हैं जो हमारा email है और password के जगा पे जो हमें password खुद के लिए create करना है वो password आप डाल सकते हैं आपका जो भी password है ऐसा डालना है जो याद रहा है, जो enter new password में डालेंगे वहीं आपको confirm password में भी यहाँ पे डालना है डालने के बाद update password करेंगे, update password जैसी करेंगे तो आपका update हो गया, यहाँ पे continue कर देंगे तो आपका password जो है गूगल में save हो जाएगा जिसमें आपको बार बार password नहीं डालना होगा, तो यहाँ पे update कर देते हैं password को, फिर यहाँ पे अपना email id डालते हैं और password के जगह जो हमने new password create किया था, वो यहाँ पे डालके login पे click करते हैं, login पे click करेंगे तो आप देखो मेरा id है login हो गया, आप पता कैसे चल रहा है कि login हो गया, क्योंकि उपर में so हो रहा है, you have successfully logged in, और यहाँ पे course तो so हो रहा है, but जहाँ पे three line था right side में, वहाँ पे हमा पैनल, help, logout, सारा कुछ so रहा है, logout भी आप यहाँ से कर सकते हैं, but हम अभी dashboard जैसे open करके दिखाते थे, dashboard दिखाएंगे, तो आप यहाँ पे मैंने dashboard open किया, dashboard open करेंगे, तो पहले के तरह बिल्कुल भी नहीं देख रहा है, और बहुत ही अच्छा दिख रहा है, सारा कुछ जो सो होगा, तो इस तरह से अप अपनी new ID को login करेंगे, new website जो भी launch हुई है, उस पे अपनी ID इस तरीके से login करेंगे, start में आपको ऐसे ही करना है, I hope आपको वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी, अगर समझ में आ गई है तो वीडियो को like कर देना, और चैनल क सब्सक्राइब करके ही जाना, नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही important topic पर फिर से लेके आओंगी, तब तक के लिए बाबाए,